Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, यूजी का शेड्यूल तो अभी जारी हो जाएगा एक दो दिन में, मगर पीजी का शेड्यूल और counseling के लिए रूल एंड रेगुलेशन जारी हो चुके हैं। यूजी व पीजी में MCC की counseling के लिए रूल एंड रेगुलेशन सेम सी रहते हैं। तो हम यहाँ पर आज चर्चा करेंगे कि पीजी में क्या चेंजेस हुए हैं और यूजी में क्या चेंजेस होंगे। तो सबसे बड़ा जो चेंज हुआ है इस साल के लिए वो all india quota के राउंड्स को लेकर हुआ है। यूजी व पीजी में ये पहले टू राउंड हुआ करते थे all india quota के, अभी ये फोर राउंड्स की counseling MCC द्वारा करवाई जाएगी। एक बार हम राउंड वाइज बात करें तो यूजी की कंडीशन में फर्स्ट से mop up राउंड तक all india quota, AIIMS, JIPMER, central university जिसमें बीएचयू, डीयू और एएमयू शामिल हैं। इसके अलावा ईएसआईसी, डीयू, आईपी इंटरनल और डीम्ड की counseling MCC द्वारा करवाई जाएगी। stray vacancy round के लिए MCC द्वारा counselling all India quota, AIIMS, JIPMER, central university, ESIC, DUIP internal की करवाई जाएगी और डीम्ड की counselling कंसर्न्ड डीम्ड यूनिवर्सिटी द्वारा करवाई जाएगी stray vacancy round में। 2020 तक MCC द्वारा कोई stray vacancy round कंडक्ट नहीं करवाया जाता था। stray vacancy round के लिए कंसर्न्ड इंस्टीट्यूट द्वारा counseling करवाई जाती थी, जैसे AIIMS, JIPMER, BHU, AMU, DU, ESIC अपना अपना stray vacancy round अलग से कंडक्ट करवाकर वैकेंट seat फिल करते थे। मगर इस बार डीम्ड को छोड़कर बाकी सभी का stray vacancy round UG की कंडीशन में MCC द्वारा कंडक्ट करवाया जाएगा। तो ये यूजी की कंडीशन में stray vacancy round में ये सबसे बड़ा चेंज होगा। पीजी की कंडीशन में तो ये चेंजिंग है ही जो मैंने ऊपर यूजी में बताए हैं। इसके साथ साथ सबसे बड़ा चेंज है वो ये है कि डीएनबी की counseling भी इस साल MCC द्वारा करवाई जा रही है। पहले ये सेपरेट होने से फायदा होता था स्टूडेंट को कि डीएनबी की seat लेने के बाद अगर किसी कैंडिडेट को एमडीएमएस की seat MCC से मिल रही है तो वो डीएनबी की seat को लास्ट राउंड तक भी छोड़ सकता था, मगर अब, अभी ऐसा नहीं होगा। अगर second राउंड तक किसी ने डीएनबी की seat पर ज्वाइन कर लिया है तो MCC के second राउंड के रूल के मुताबिक अगर किसी ने MCC के second राउंड में ज्वाइन कर लिया है तो वो आगे किसी भी counseling में पार्टिसिपेट नहीं कर सकता है, चाहे वो स्टेट की counseling हो या फिर MCC की counseling हो। एनएमसी ने अपने वेबसाइट पर पीजी का MCC और स्टेट counseling का शेड्यूल जारी कर रखा है, जिसमें पहले MCC का first round होगा, फिर स्टेट का first round होगा, फिर MCC का second राउंड होगा, फिर स्टेट का second राउंड होगा, फिर MCC का mop up राउंड होगा, फिर स्टेट का mop up राउंड होगा और फिर MCC का stray vacancy round होगा और फिर स्टेट का stray vacancy round होगा। तो इसके मुताबिक पहले MCC का राउंड होगा, उसके बाद स्टेट का राउंड होगा। MCC का stray vacancy round ऑनलाइन होगा और ये stray vacancy round वन और राउंड टू भी हो सकते हैं, क्योंकि अगर stray vacancy round ऑनलाइन है तो जाहिर सी है कि MCC के stray vacancy round में सीटें वैकेंट रहने की संभावना है, तो stray vacancy round टू भी हो सकता है MCC का। तो ये all india quota को लेकर एक सबसे बड़ा चेंजेज है, राउंड्स को लेकर एक सबसे बड़ा चेंजेज है। दूसरा चेंजेज आपको पता ही है कि MCC ने अभी all india quota में इस बार 27% ओबीसी और ईडब्ल्यूएस 10% का रिजर्वेशन भी इम्प्लीमेंट होने जा रहा है, ये भी आप सबको पता है। तो ये मेजर दो चेंजेज हैं और इनकी वजह से जो all india quota में फोर राउंड हो रहे हैं, इससे क्या-क्या किस प्रकार से counseling के रूल चेंज हुए हैं वो मैंने ऊपर आपको अभी बता दिया है। अब इसमें admission की लास्ट डेट की बात करें तो एनएमसी ने इसके रिगार्डिंग, पीजी के रिगार्डिंग भी जो सेशन स्टार्ट होने की डेट है वो दे रखी है, वो फर्स्ट फरवरी 22 दी गई है इसमें, यानी कि जो पीजी की जो सेशन स्टार्ट होगा वो फर्स्ट फरवरी 22 से होगा। और mbbs का अगर हम सेशन माने इस साल के लिए 21 के लिए फर्स्ट ईयर का, तो वो फर्स्ट मार्च 22 हो सकता है। तो ये एक counseling की चेंजिंग के बारे में वीडियो था। जैसे जैसे इसके बारे में और कोई अपडेट मिलेगी तो हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।